मैं एक गुंडा, कातिल, जेल से भागा हुआ मुजरिम।
क्या Khalnayak टू में वापस से अपने लीड कैरेक्टर में नजर आएंगे संजय दत्त या फिर एक नए हीरो के साथ निभाएंगे प्रोटैगनिस्ट का किरदार? क्या Khalnayak के सुपरहिट गाने किए जाएंगे फिल्म के सीक्वल में रीमेक? Khalnayak टू के सीक्वल को लेकर क्या कहना है माधुरी दीक्षित का? हेलो नमस्कार दोस्तों, आप सबका बहुत बहुत स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल बॉलीग्रैड स्टूडियोज में और मैं हूं आपके साथ आपकी होस्ट पंखुरी। नाइंटीज़ की सुपरहिट फिल्म जिसने बॉलीवुड को एक Khalnayak गिफ्ट किया था, वो वापस से अपनी सुपर डुपर हिट फिल्म के अगले सीक्वल के साथ तैयार नजर आ रही है। ये फिल्म उस जमाने की सबसे ज्यादा टॉप कंट्रोवर्शियल और सुपरहिट फिल्म थी। फिल्म की कहानी से लेकर इस फिल्म के गाने, हर एक चीज में काफी ज्यादा कंट्रोवर्सी क्रिएट हुई थी। उस वक्त जब Khalnayak की मेकिंग चल रही थी, संजय दत्त के ऊपर कुछ कानूनी कार्रवाई भी हो रही थी। सभी मुश्किलों के बावजूद उस जमाने की सबसे हिट फिल्मों में से अपना नाम दर्ज किया इस फिल्म ने। Khalnayak मूवी फिल्म के कई सारे ऐसे डायलॉग्स भी हैं जिन्हें आज तक लोगों ने अपने जहन में याद रखा हुआ है। संजय दत्त को बॉलीवुड में आज भी Khalnayak के नाम से जाना जाता है। फिल्म के सीक्वल की कहानी भी काफी ज्यादा इंटरेस्टिंग होने वाली है। फिल्म से जुड़े क्लोज सोर्स की माने तो इस फिल्म के सीक्वल का आइडिया और कुछ basic story line Sanjay Dutt ने खुद सुभाष घई को लेटर्स के थ्रू लिख कर दी थी, जिसके बाद सुभाष घई को भी इस फिल्म की सीक्वल को बनाने का काफी अच्छा इंटरेस्ट आ गया। अब एक अहम सवाल खड़ा होता है कि फिल्म में विलन का किरदार निभाने वाले संजय दत्त क्या इस बार सीक्वल में भी Khalnayak के तौर पर नजर आएंगे या फिर एक नए एक्टर के साथ वो सपोर्टिंग आर्टिस्ट के रोल में दिखाई देंगे? क्योंकि एक इंटरव्यू के दौरान संजय दत्त ने बताया था कि बाकियों का तो पता नहीं, लेकिन वो अपने प्रोडक्शन हाउस के अंदर Khalnayak के सीक्वल को बनाना काफी ज्यादा पसंद करेंगे। साथ ही उन्होंने अभी तक टाइगर श्रॉफ से ही इस फिल्म के लीड एक्टर के तौर पर बात की है। टाइगर श्रॉफ अब लीड एक्टर के तौर पर हीरो का किरदार निभाएंगे या फिर विलन की जगह लेंगे या फिर होगा उनका किसी तरीके का फिल्म में कैरेक्टर स्विच, ये तो फिल्म की ऑफिशियल अनाउंसमेंट होगी तभी सामने आएगा। फिलहाल इस फिल्म से जुड़े दो स्टार्स का ही नाम कंफर्म हुआ है, जो कि है संजय दत्त और टाइगर श्रॉफ।
Khalnayak movie का सुपरहिट सॉन्ग चोली के पीछे क्या है जब तैयार किया जा रहा था, इस गाने के लिरिक्स को लेकर काफी सारी कंट्रोवर्सीज क्रिएट हुई थी। साथ ही माधुरी दीक्षित को भी काफी मुश्किलों का सामना करना पड़ा था। बावजूद इसके इस गाने को सक्सेसफुली रिलीज किया गया और ये नाइंटीज़ का सबसे सुपरहिट आइटम नंबर साबित हुई। दोबारा से फिल्म को नए अंदाज में Khalnayak टू में पेश किया जा सकता है। अब इसमें आइटम नंबर पर परफॉर्म करती हुई वापस से बॉलीवुड की धक धक गर्ल माधुरी दीक्षित नजर आएंगी या फिर ट्रेंड में चल रही बॉलीवुड की दूसरी डीवा गर्ल्स। फिल्म में उनके गाने और सामने आ रही खबरों से रिलेटेड जब Khalnayak मूवी की हीरोइन माधुरी दीक्षित से सवाल किए गए तो उन्होंने कहा कि अभी तक इस बारे में उन्हें कोई कंफर्मेशन या पक्की खबर तो नहीं मिली है, लेकिन अगर ऐसा होता है तो वो इस फिल्म के सीक्वल में काम करना जरूर पसंद करेंगी। फिल्म से जुड़े जो भी कंफर्मेशन सामने आते हैं वो उसे पॉजिटिवली एक्सेप्ट करेंगी। दोस्तों, क्या आप माधुरी दीक्षित को वापस से फिल्म में लीडिंग एक्ट्रेस के तौर पर देखना पसंद करेंगे या फिर बॉलीवुड की कोई न्यू हीरोइन इस फिल्म में उनकी जगह लेने के काबिल है? आपके क्या व्यूज हैं, हमें कमेंट सेक्शन में बताइए। हम फिलहाल लेते हैं आपसे इजाजत। आज की वीडियो में बस इतना ही। अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो इसे लाइक और शेयर कीजिए और बॉलीग्रैड स्टूडियोज को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। आज की स्क्रिप्ट लिखी है कोमल तिवारी ने।